ममता कालिया जी का उपन्यास Sapnom Ki Home Delivery ( Episode 9। Prabhakar Sharma का स्वास्थ्य दिन पर दिन गिरता जा रहा था। वाशी के सेक्टर 17 में उसके पास अष्टम नामक हाउसिंग सोसाइटी में जो पुश्तैनी मकान था, उसका गृह कर, जल कर और बिजली का बकाया अब एक छोटे मोटे पहाड़ की शक्ल ले चुका था। बिजली विभाग ने तो उसके फ्लैट 808 की बिजली काट दी। गृह कर और जल कर का आए दिन नोटिस आता रहता। इन दिनों पूंजी निवेश का उसका धंधा भी मंदा चल रहा था। दरअसल इतने बरस बाद भी प्रभाकर अपनी शादी के फ्लॉप होने के धक्के से उभर नहीं पाया था। अपनी पुरुष मानसिकता में उसके लिए इस बात से समझौता करना मुश्किल था कि उसकी पत्नी उसे छोड़कर चली जाए, ऊपर से अपना अलग जीने का रास्ता स्वयं ढूंढ ले। बहुत दिनों तक वह सोचता रहा कि एक दिन रुचि लुटी पिटी वापस घर आएगी और उसके पैरों पर गिरकर अपनी भूल चूक की माफ़ी मांगेगी। प्रभाकर के जेहन में स्त्री की छवि एक समर्पित, सहनशील अनुगामिनी की थी। अपनी ज्यादतियों के बारे में उसका दृष्टिकोण बहुत उदार था। वह मानता कि अगर पुरुष के पास अतिरिक्त पौरुष है तो वह पत्नी से इतर रिश्ते बनाएगा ही। वह अक्सर दोस्तों के बीच शेखी बघारता, I am surplus for my wife. इन जुमलों पर ठहाका लगता और प्रभाकर का मनोबल कई गुना बढ़ जाता। उसके सारे किस्से और लतीफ़े यौन संबंध से ताल्लुक़ रखते। जब रुचि साथ रहती थी, इस तरह की अभिव्यक्ति पर एतराज़ करती, बच्चे के सामने ऐसी बातें मत किया करो। प्रभाकर उसका एतराज़ हंसी में उड़ा देता, मेरा बेटा मर्द बच्चा है, इसे शेरे पंजाब बनाऊंगा मैं। उसे अपनी अनियमित जीवन शैली पर नाज था। गगन को भी वह धारा के विरुद्ध काम करना सिखाता। जब तक माँ बाप की दी हुई संपत्ति घर में थी, इन अनीतियों के दुष्परिणाम स्पष्ट नहीं हुए, लेकिन बाद में प्रभाकर परिवार के सुख चैन पर ग्रहण लगता गया। अपने जीने के उटपटांग ढर्रे पर सोच विचार न कर प्रभाकर कहता, यह 8 नंबर बड़ा सिरफिरा होता है, मुझे इसने कभी चैन से नहीं रहने दिया। मेरी जन्मतिथि 8 है, जन्म का महीना भी 8 है। बाबूजी ने 8 को शुभ अंक मानकर इस अष्टम सोसाइटी में 8वीं मंजिल पर 8वां फ्लैट ले लिया। इस अट्ठू ने 8 साल अच्छा फल दिया बस। 8 नंबर बड़ा जालिम होता है, कभी अर्श पर कभी फर्श पर, इसी के लिए कहा जाता है। अगर बगल की नवम या दशम सोसाइटी में वे घर ले लेते तो आज यह हाल ना हुआ होता।
दिवंगत पिता को कोसते वक्त वह इस पर जरा विचार नहीं करता कि अपने कामकाज पर वह कितना कम ध्यान देता था। वित्तीय कारोबार में एक दिन की भी शिथिलता मतलब रखती और अक्सर अच्छे सौदे उसके हाथ से निकल जाते। कभी वह अपने ग्राहकों को हैरान करता, कभी ग्राहक उसे हैरान कर डालते। ऐसे में वह बढ़ती महंगाई को कोसता। अब लोग पैसा जोड़ना नहीं, उड़ाना चाहते हैं। इनके बाप दादा गड़ी हुई दौलत छोड़ गए हैं, उसी की गर्मी है। यहाँ इस टूटे फूटे मकान के सिवा हाथ में कुछ नहीं है। इससे भी ज़्यादा तकलीफ उसे तब हुई जब उसने पाया कि उसकी आंसू बहाने वाली बीवी रुचि उसके देखते देखते छोटे पर्दे की मशहूर तारिका बन गई। अखबार और पत्र पत्रिकाएं उसके गुण गाने लगे। हफ्ते में दो बार वह किसी न किसी चैनल पर एप्रन पहने करछुल घुमाते नजर आती। प्रभाकर बड़े ध्यान से देखता कि पत्नी के चेहरे पर अपने पूर्व जीवन की कोई छाया या छवि नजर आए। हर बार उसे निराशा हाथ लगती। उसकी मंडली के दोस्त यह कहकर उसका खून अलग जलाते, सुना है रुचि शर्मा एक शो में आने की फीस एक लाख लेती है। प्रभाकर किचकिचाकर गगन पर और दबाव बढ़ाता, तू अपनी माँ को फोन कर पैसे मांग, मैंने तेरी देखभाल का ठेका लिया है क्या? अपनी आधी कमाई भेजे वह, तभी तुझे रखूंगा, नहीं तो निकाल बाहर करूंगा। बेबाप का हो जाएगा तू। लड़कपन में तो गगन पिता के कहे अनुसार माँ को फोन करता था, लेकिन थोड़ा और बड़ा होने पर उसे इस काम में शर्म आने लगी। अपने समस्त उग्र स्वभाव के बावजूद उसे लगा, जो पैसे पापा मेरे बहाने ऐंठते हैं उनसे मेरा तो कुछ भला नहीं होता। गगन उन्नीस साल का हो गया था। बड़ी मुश्किल से वह बीकॉम के पहले वर्ष में पहुंचा था। देखने में वह खूबसूरत और लंबे कद का था, लेकिन अपने रख रखाव के प्रति लापरवाह। उसने बेतरतीबी को भी अपनी अकड़ का हिस्सा बना रखा था। एक दिन प्रभाकर ने उससे कहा, तेरा यूनिवर्सिटी जाना तो मेरे जी का जंजाल है। रोज तुझे बस के लिए सौ का नोट चाहिए। अपनी माँ को फोन करके तू मोटरसाइकिल मांग। गगन ने भड़क कर कहा, आपको शर्म आनी चाहिए। मेरी माँ से आपने कौन सा रिश्ता रखा है जो आपके लड़के को वे मोटर बाइक दिलाएं? प्रभाकर एक पल को हतबुद्धि हो गया। उसने कहा, मेरा लड़का उसका भी लड़का है, यह बात क्या बार बार याद दिलानी पड़ेगी? गगन ने उतनी ही उग्रता से कहा, माँ आपसे लड़ झगड़ कर घर छोड़ गई, उनसे पैसा मांगना तो थूक कर चाटने जैसा है। प्रभाकर सोफे से उठा और उसने गगन को जोर का धक्का दिया। बड़ा आया माँ का हिमायती, भाग जाओ उसी के पास, देखता हूँ कितने दिन रखती है तुझे।
गगन ने कुछ क्षण पिता को घूरा, फिर वह अपने बैकपैक में कपड़े ढूंसने लगा। एक और बैग में उसने अपनी किताबें डाली। कुछ चीज़ें ज़रूरी होते हुए भी नहीं ले जाई जा सकती थी। पिता पुत्र के पास टूथपेस्ट और शेविंग क्रीम की एक ही ट्यूब थी, ब्रश अलग थे। इसी तरह जूते अलग थे, लेकिन बाथरूम स्लिपरों का एक ही जोड़ा दोनों के काम आता। इन ज़रूरतों को गगन अब परिहार्य नहीं मानता था। उसने अपनी जीन्स की जेब टटोली। उसमें पाँच सौ का एक नोट और कुछ फुटकर रुपये बचे थे। चलते हुए उसकी इतनी इच्छा भी नहीं हुई कि पिता से विदा ले। पापा किसी के सगे नहीं, मेरे नहीं, मेरी माँ के भी नहीं, उसने मन ही मन कहा और घर से बाहर हो गया। बाहर धूप कड़ी थी। सड़क पर ऑटो या बस के आने की कोई उम्मीद नहीं थी। दोपहर तीन से चार के बीच वाहनों की आमदोरफ्त कम हो जाती। जहाँ सड़क कटती थी वहाँ बाएं घूमकर ऑटो रिक्शा का ठिकाना था। वहाँ तक पहुँचने में गगन पसीना पसीना हो गया। सिर्फ एक ऑटो खड़ा था। ओशिवारा चलोगे? गगन ने पूछा। हो, तीन सौ रुपये लगेगा, ऑटो चालक ने जवाब दिया। दिमाग ठीक है तुम्हारा? गगन ने भड़क कर कहा। ऑटो चालक हिमाकत से हंसा और उसने ऑटो आगे दौड़ा दिया। बड़ी देर खड़े रहने के बाद उसे दूसरा ऑटो रिक्शा मिला साढ़े तीन सौ रुपये में। गगन के मन में इस वक्त उथल पुथल मची थी। उसे यह भी शक था कि उसकी माँ उसे पहचान भी पाएगी या नहीं। टीवी प्रोग्राम देखने की वजह से उसे माँ का चेहरा परिचित लगेगा, ऐसा उसका विश्वास था। उसे इतना पता था कि ओशिवरा में उसकी माँ का मकान है, लेकिन मकान का नाम, नंबर कुछ उसके हाथ में नहीं था। उसे माँ की बेहद धुंधली याद थी। उसका एक मन हुआ वह उन्हें फ़ोन करे, लेकिन दूसरे मन ने कहा, अगर उन्होंने फ़ोन पर ही उसे आने से रोक दिया तब क्या होगा। उसका वाहन इस वक्त पवई से गुजर रहा था। गगन को लगा माँ के पास जाते समय अपना हुलिया दुरुस्त करना बेहतर होगा। तो चार दिन की हजामत और ताज़ा यतामत चेहरे पर ओढ़ कर वह वहाँ पहुँचेगा तो माँ सोचेंगी कोई चोर उचक्का आया है। उसने ऑटो चालक से कहा, बाजू में सलून पर गाड़ी रोकना, शेव बनवानी है। खाली पीली टाइम खोटा करने का नहीं, वेटिंग का पैसा अलग से पड़ेगा, कहते हुए ऑटो चालक ने एक केश कर्तनालय के सामने ऑटो रिक्शा रोक दिया। गगन ने दोनों बैग वाहन में ही छोड़े और सलून में घुस गया। उसे ध्यान आया डेढ़ महीने में उसने बाल भी नहीं कटवाए हैं। उसने सब काम करवाए और डेढ़ सौ रुपये हेयर ड्रेसर को दिए। हेयर ड्रेसर ने कहा, दाढ़ी बनाकर तो आप एकदम हीरो का माफिक लग रहे हैं सर।
गगन मुस्कुराया। शीशे में अपनी छवि देखकर उसने सोचा, माँ कम से कम धक्का देकर बाहर करने से पहले मेरी तरफ देखेंगी ज़रूर। बाहर आकर गगन का जी धक से रह गया। इस बीच उसका ऑटो चालक गायब हो गया। उसका सामान भी नदारद था। यह एकदम नई स्थिति थी जिसके लिए गगन तैयार नहीं था। अब तो माँ के पास पहुंचना और भी अनिवार्य हो गया। कपड़े और किताबों के बिना वह लुटा पिटा नजर आने लगा। आसपास अन्य सभी वातानुकूलित दुकानें थीं जिनके शीशे बंद थे। उनसे पूछना फिजूल होता। कुछ दूरी पर अंडे वाले की रेहड़ी थी। उसने उससे पूछा। उसने मुंह और कान के पास हाथ घुमाकर बताया कि उसे नहीं मालूम। वापस वाशी जाने की जरा भी इच्छा नहीं हुई गगन की। उसने अपने सभी दोस्तों को एक एक कर याद किया। एक भी ऐसा न था जिसके घर वह शरण पाता। गगन ने हाथ के इशारे से एक ऑटो रिक्शा रोका और पूछा, ओशिवारा कितने पैसे? ऑटो चालक ने हैरानी से उसे घूरा। मीटर से चलता है मैं। ओशिवारा आते देर न लगी। ड्राइवर ने मुड़कर पूछा, ईस्ट या वेस्ट? गगन क्या बताता। उसने कहा, कोई होटल कैफे हो तो वहां ले चलो। ड्राइवर ने कहा, साहब सामान किधर है आपका? मन तो हुआ गगन का कि फट पड़े। तुम जैसा ही एक मवाली लेकर भाग गया। पर यह संकट काल था, क्रोध से काम और बिगड़ता। उसने कहा, ठहरना नहीं है, एक पता ढूंढना है। कौन का बोलने से? वह टीवी पर जो प्रोग्राम करती है रुचि शर्मा मैडम। अरे उनका ठिकाना मैं जानता, उस रोड के बाजू में विक्टोरिया चेम्बर्स में रहती वह। उनसे काम मांगने जाता क्या? माँ की लोकप्रियता देख गगन की तबीयत खुश हो गई। ऑटो चालक ने उसे एक बड़ी मुसीबत से उबार लिया। विक्टोरिया चेम्बर्स की विशाल इमारत के आगे उतरकर उसने मीटर के हिसाब से 120 रुपये अदा किए। फाटक पर सुरक्षाकर्मी ने रोका। नाम बताने पर कहा, रुचि मैडम तो कभी कभी आती यहाँ, पूछकर बताता मैं। कुछ ही पल में उसने इंटरकॉम पर हाथ रखकर पूछा, क्या नाम बताने का? गगन पशोपेश में पड़ गया। नाम बताने पर माँ की प्रतिक्रिया हमेशा क्रोध और आवेश की होती थी। सुरक्षाकर्मी ने ऊब कर कहा, अपना नाम नहीं मालूम क्या? गगन, धीरे से जवाब आया। इस बार इंटरकॉम पर हाथ रखकर उससे पूछा गया, मैडम पूछती है क्या काम है? ज़रूरी मिलना है, गगन ने कहा। उसकी आवाज़ मरियल होती जा रही थी। उसके अंदर इतना भी मनोबल शेष नहीं था कि सुरक्षाकर्मी को धक्का देकर आगे बढ़ जाए। थोड़ी देर बाद सुरक्षाकर्मी ने छोटे फाटक के पास से कहा, मैडम की ज़रूरी मीटिंग चल रही है, एक कलाक बाद आने को बोला।
गगन ने राहत की सांस ली। उसने इधर उधर देखा। जगह जगह कारें खड़ी थी। कुछ गाड़ियों में ड्राइवर बैठे बैठे ऊँघ रहे थे। तीन चार आवारा कुत्ते दौड़ भाग में लगे थे। धूप के तेवर ढीले पड़ गए थे। थोड़ा आगे जहाँ सड़क चढ़ाई चढ़ती है, मदर डेयरी और अमूल के अड्डों पर दूध के क्रेट उतर रहे थे। वहाँ चार पांच अन्य दुकानें थीं जिनमें डबल रोटी, मक्खन और बिस्किट रखे दिख रहे थे। इमारत के सामने बड़ा सा बगीचा था। गगन उसी में जाकर एक बेंच पर बैठ गया। आसपास बच्चे खेल रहे थे, कुछ अधेड़ लोग पैदल पथ पर चल रहे थे। पार्क के दूसरे हिस्से में माली पौधों में पानी दे रहे थे। ये दृश्य गगन के सामने होकर भी नहीं थे। प्रतीक्षा का प्रतिपल उसकी परेशानी बढ़ा रहा था। आखिरकार सवा घंटे बाद उसका मोबाइल कसमसाया। अब मुझसे क्या चाहते हो तुम? यहाँ क्यों आए हो? यह रुचि का फोन था। मॉम, मुझे दस मिनट का वक्त दें, मिलकर मैं आपको सब बताऊंगा, गगन ने कहा। हर बार एक नई कहानी होती है तुम्हारे पास। मैंने कितनी बार कहा है, जो भी कहना है अपने पापा से कहो। मॉम, पापा ने मुझे घर से निकाल दिया, गगन के मुंह से निकल पड़ा। ठीक दस मिनट के लिए तुम आ सकते हो, फ्लैट नंबर एक सौ दो। गगन के पैरों में स्फूर्ति आ गई। वह लपक कर घर पहुंच गया। दरवाज़ा खुला हुआ था मगर भिड़का हुआ। गगन के घंटी बजाने पर रुचि द्वार पर आई। मम्मा, गगन के मुंह से वही संबोधन निकला जो वह दस साल पहले बोलता था। रुचि ने सोचा था गगन के कुछ भी कहने से पहले ही वह उसे इतनी खरी खोटी सुनाएगी कि वह दस की बजाय दो मिनट में ही भाग खड़ा हो। वह उसकी कोई आंसू छाप दास्तान नहीं सुनना चाहती। गगन की बचपन मार्का भूरी आंखें, भूरे बाल, सुंदर मुख और लंबी पतली काया देखकर रुचि के मन में जो घुमड़ा वह दूध नहीं दर्द था। वह वहीं खड़ी खड़ी बुक्का फाड़ रो पड़ी, कुछ इस तरह कि गगन की आंखें भी बरसने लगी। वही रुचि को सहारा देकर अंदर के कमरे में ले आया। मम्मा, रोना नहीं, मेरी और आपकी एक कहानी है। पापा ने हम दोनों का शिकार किया। गगन ने एक एक कर वाक्य गिनाए। आश्चर्य, रुचि को एक भी वाकया झूठ नहीं लगा। हर घटना पर उसे लगा ठीक ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ। पता नहीं किस मूर्ख ने उक्ति बनाई होगी कि समय से बड़ा उपचार कोई नहीं। यहाँ समय ने घावों को और गहरा किया था और उनमें न मिटने वाली टीस भर दी थी। गगन ने अंततः कहा, मम्मा, आपने दस मिनट दिए थे, मैं अब जाऊं? कहाँ? उसी यातना घर में? नहीं मम्मा, जो मैंने छोड़ दिया छोड़ दिया। गुरुद्वारे में कार सेवा कर गुजार कर लूँगा, पर वहाँ कदम नहीं रखूँगा। मेरा तो सामान भी लुट गया है। अच्छा हुआ उस घर का कोई निशान नहीं बचा।
चुपचाप जहाँ बैठे हो बैठे रहो, रुचि ने बेटे को झिड़का। सुबह से कुछ खाया है? गगन की चुप्पी पर रुचि समझ गई। उसका मन ग्लानि से भर उठा। वह दिन भर केवल खान पान से जुड़ी कारगुजारियों में लगी रहती है और यहाँ उसका इकलौता निर्वासित बेटा भूखा प्यासा भटक रहा है। कुछ देर पहले की मीटिंग में एक प्रायोजक ने उसकी मेज़ पर अपने फार्म हाउस में उगे फलों का ढेर लगाया था। रुचि ने सेब काटा और रसोई में सैंडविच टोस्टर में चीज़ टोस्ट बनाया। गगन भुक्कड़ की तरह खा गया। उसे नाश्ता कभी आज जैसा स्वादिष्ट नहीं लगा था। घर में वह नाश्ते में ज़्यादातर मैगी बनाता था, जिसमें से आधी जाया जाती। तैयार पैकेटों में से खाना निकाल कर गर्म करते हुए रुचि का दिमाग तेजी से योजना बना रहा था। अगले कुछ दिन उसे गगन पर ध्यान देना होगा। सबसे पहले उसे कपड़े और किताबें दिलानी होंगी। सबसे बड़ा सवाल था कि बेटे की आमद के बारे में सर्वेश को जानकारी देनी चाहिए या नहीं। जितना वह उसे जान सकी थी, सर्वेश के अंदर धीरज का घनघोर अभाव था। फिर बच्चे का प्रसंग उसकी दुखती रग था, जिसे वह किसी न किसी बहाने याद कर कलप उठता। वह गगन को इस मकान में ज़्यादा दिन गोपन नहीं रख सकती। आजकल सर्वेश काम के सिलसिले में राजकोट गया हुआ था, पर तीन चार दिन बाद उसकी वापसी थी। उसके पास इस फ्लैट की एक चाबी थी, वह कभी भी यहाँ आ जाता। रुचि के कमरे में सर्वेश के कुछ कपड़े भी रखे थे। फिलहाल उलझन यह थी कि वह गगन को कैसे बताए कि उसे दूसरी शादी किए काफ़ी वक्त हो गया है। यह बताने पर कहीं वह दोबारा बेघर बेआसरा न हो जाए। वैसे ही गगन कोई नॉर्मल लड़का नहीं होगा, ऊपर से नया समाचार उसका मनोजगत झिझोड़ देगा। इसी सोच विचार में पालक मशरूम जल गया। गगन ने रसोई में आकर कहा, क्या हुआ मॉम, क्या कर रही हो आप? रुचि अपनी तंद्रा से जागी। उसने जल्दी जल्दी दूसरा पैकेट खोलकर मटर पनीर गरम किया और कहा, तो चल मैं आती हूँ, यहाँ दो लोगों के खड़े होने की जगह भी नहीं है। इतना छोटा घर क्यों लिया माँ? मैंने तो सोचा था आप बहुत आलिशान मकान में रहती होंगी। अकेली जान को तो यह भी काटने दौड़ता है। मैं घर में रहती कितनी देर हूँ, बस सोने नहाने आती हूँ। बाकी दिन हम कई कामकाजी लोगों ने मिलकर वर्ली में एक ठिकाना बनाया है। काफ़ी समय स्टूडियो में बीत जाता है। मॉम, आप मुझे भी टीवी में कोई काम दिला दो, मैं अपना जेब खर्च तो कमाना शुरू करूं। अब मैं बड़ा हो गया हूँ, आपसे या पापा से पैसे मांगने में शर्म आती है। देखो, मेरी जो हैसियत है उसमें मैं तुम्हारे लिए काम नहीं मांग सकती। तुम उन्नीस साल के हो गए हो, पहले ही तुम्हारी पढ़ाई पिछड़ गई है। पहले बीकॉम पूरा करो, फिर कोई विशेष काबिलियत वाला कोर्स करो, तब नौकरी की सोचो।
मेरे जिंदा रहने का भी सवाल है माँ, सब कहते हैं तुम्हें फिल्मों में या टीवी में काम मिल सकता है। इस दुनिया से दूर रहो तो अच्छा। यहाँ दसियों साल एड़ियां रगड़नी पड़ती हैं एक ब्रेक के लिए। पर आप मेरा पहचान पत्र हो माँ। कोई किसी का पहचान पत्र नहीं बन सकता गगन, अपनी पहचान खुद बनानी पड़ती है। अब वो दिन गए जब केवल शक्ल सूरत की बिना पर फिल्मों में, टीवी में काम मिला करता था। इन सब लाइनों में मेहनत करनी पड़ती है। इनके खास कोर्स हैं जो पढ़ने पड़ते हैं। पहले अपना ग्रेजुएशन पूरा करो। उस रात रुचि वर्ली नहीं गई। गगन ड्राइंग रूम में दीवान पर सो गया। रुचि को बड़े दिनों बाद यह घर घर जैसा लगा जिसमें उसके अलावा भी कोई और हो। अगले तीन दिनों में रुचि ने गगन को सब कुछ दिला दिया, कपड़े, किताबें, तौलिए और नई चादरें। शाम को उसे घर की चाबी देकर समझाया, जब कॉलेज जाओ घर अच्छी तरह से बंद करके जाना, मैं तीन चार दिनों में आती हूँ।